तो जब से ये सरकार आई है हर दिन लूट हत्या बलादकार है तभी मैंने कहा कि बिहार में हाहा कार है ते जस्वी संग निती से कुमार है। पार के सत्ता में अब जो अत्यांत पिछडी जाती है उनकी भागीदारी होनी चाहिए। उनको आगे लाकर के उनको मुख्यमंत्री बनाना चाहिए। उनके मन के उपर क्या बिता होगा और दोसी कौन है उसको तुरंट सिनाक करके करी से करी सजा आपको देनी पड़ेगी। तो इनको जल्दी बाजी थी क्या जल्दी बाजी थी समझ में नहीं आया कि तूटी पूर्ण जाती है गन्ना को प्रकासित कर दिया इन्होंने और आर्थिक सरवेक्षन की कहीं इसमें चर्चा नहीं जाती की संख्या आप बता दिये। जिन लोगों ने आपत्ति की है कि मेरे घर नहीं आया हमारी गन्ना नहीं हुई हमको पूचा नहीं गया कुछ जाती विरादरी के लोग ऐसा भी कर रहे हैं जो हमारी कहीं चडचा ही नहीं है इसके अंदर तो जिन विश्यों को जनता के लिए गन्ना की गई है तो जनता जन नारदन बिहार की महान जनता जिन विश्यों को उठा रही है, जिन तूटियों को उठा रही है, सरकार को संबेदन सील होकर उन बिंदों पर विचार करना चाहिए। और जो 5 और 15 तारीक को परिक्षा होने वाली थी, वो भी कैंसल कर दिया गया नहीं, यह स्थागित कर दिया गया, अब इस चीज़ बात चित करने के लिए हमारे साथ जिवेश मिश्रा जी है, जो भाजपा से विदायक है, पहला कोश्चन कि ये जातिये जन गन्ना का लोग ब अक्षिधर रही है, और आपको मालूम है कि भारती जनता पाटी की नितुत वाली सरकार नहीं यह निर्ने लिया था, कि हम जातिये गन्ना कराएंगे, आर्थिक सर्वेक्षन के साथ जातिये गन्ना कराएंगे, तो एक तो इनको जल्दी बाजी थी, क्या जल्दी बाजी थ आएगा, जब निर्ने एक साथ लिया गया था, जातिये गन्ना आर्थिक सर्वेक्षन हम एक साथ लाएंगे, तो क्यों आगे पीछे आएगा, आखिर आपकी मन्सा क्या है, आपकी मन्सा क्या है, आपकी मन्सा क्या है, असपष्ट करनी चाहिए आपको, एक साथ क्यों नही कि जिन लोगों ने आपत्री की है, कि मेरे घर नहीं आया, हमारी गंणा नहीं हुई, हमको पूचा नहीं गया, कुछ जाती विरादरी के लोग ऐसा भी कर रहे हैं, जो हमारी कहीं चड़्चा ही नहीं है इसके अंदर, तो जिन विश्यों को जनता के लिए गन्ना की गई है तो जनता जनारदन बिहार की महान जनता जिन विश्यों को उठा रही है जिन तुरूटियों को उठा रही है सरकार को संबेदन सील होकर उन बिंदों पर विचार करना चाहिए कुछ लोग ये बता रहे हैं कि आप लोगो डर लग रहा है क्योंकि यादवों की जो संख्या है वो 14 प्रतिशत हो गई है मुस्लिमों की संख्या 17 प्रतिशत हो गई है तब आपको डर लग रहा है ये गिंती होने के पहले जादब कम थे क्या और ये गिंती नहीं हुई थी तो मुस्लिम कम थे क्या संख्या तो इनकी इतनी थी और ये तो सबकी संख्या इतनी थी एकाद परसेंट उपर नीचे चलते हुए साल में हुआ होगा तो संख्या से डर क्यों लगेगा किसको डर अब जो अत्यांत पिछड़ी जाती है उनकी भागीदारी होनी चाहिए उनको आगे ला करके उनको मुख्यमंत्री बनाना चाहिए अब ये प्रस्न मूल प्रस्न है इस पर क्या नितिश सरकार कर रही है ये उनको डर लगने का विश्य है भारतिय जनता पाटी तो पहले से OBC क महिलाओं को सब को साथ लेकर चलती है पूरे देश में सबसे ज़्यादा OBC सांसद भारतिय जनता पाटी के पास है तो भारतिय जनता पाटी पहले से सब का साथ सब के विकास में विश्वास करने वाली पाटी है इसलिए इस गिंती से डर उनको लग रहा है जो अत्यंत छो समय तक समाला है दर लगना उनको लाजमी अब ये तो मुख्यबंतर जी से सवाल होना चाहिए कि आप 18 वर्सों से हैं आपके पास कोई बुलेट प्लान नहीं है कोई फुल प्रू प्लान नहीं है बीपी असी तक का परचा लिक हो जाता है सिपाही भरती का परचा लिक हो ज दे रहे हैं वो 6 महीने 8 महीने से तैयारी कर रहे थे उनके मन के उपर क्या बिता होगा और दोसी कौन है उसको तुरंत सिनाक करके करी से करी सजा आपको देनी पड़ेगी ये अंदर का अधिकारी बड़ा अधिकारी भी इसमें सनलिप्त है और आप जाच उन तक नहीं पंचने देते हैं इसके कारण बार बार ये परचा घोटाला होता है ये परचा लिख हो जाता है और कहीं न कहीं छात्रों के साथ अन्याय हो रहा है 15-15 लाग हो गाही किया इसकी भी जाच होनी चाहिए सरकार का काम है दूद का दूद पानी का पानी करें अब आपको एक कविता सुना रहा है थे कविता के माध्यम से नितीश कुमारोत त्यस्वी जी का लेकिन वो दोनों तो कहते हैं हम दोंका बेस्ट है हम बहुत बेस्ट दे रहे हैं अभी इंडोर एक बनाए है उन्होंने फ्लाइओवर के नीचे स्मार्ट सीटी के ताह जिस से 20% पैसा भी यह नहीं जमा कर पाते हैं बिहार में सारा पैसा तो भारत सरकार का है यह कि यह क्या है आप अखवार उठा कर पर लिजी आप आज के अखवार में भी लूठ हत्या बलातकार होगा कहीं न कहीं पर लिजी आप तो जब से यह सरकार आई है हर दिन लूठ हत्य बलादकार है तभी मैंने कहा कि बिहार में हाहाकार है तेजस्वी संग नितिशे कुमार है यह जो जिवेश मिश्रा विधायक है वो कह रहेते फिलाल आपकी कह रहेते वीडियो पर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बते हैं आप देख रहेते जंता जंक्षन थन्यवार